गुद्मॉर्णिंग स्टूडेंट्स। बजव आजसी 30 पार्ट पुस्तत्ता तीसरा चैप्टर तिठे सब्वे थाउन करन जा रहे हां। आव इनू पढ़िए। अम्रिशन नू सिफ्ती दा कार्गिया जान्दा है। ए पंजाब दा प्रसिद शहर अते जिलावी है। प्रसेद मतलब मशूर इसनू गुरु साहे बांदी चरण शो रापत है। एथे कई तार्मेक स्थान हान। गुरु आर्जन देव जी ने इस दिन नी प्रसेद सूफी फकीर साइं मियामीर जी पासो 1588 इस भी विच रखवाई सी। इस चैप्टर दे विच गल कीती गई है अम्रिसर शहर दी जिसनू सिफ्ती दा कार किहा जानदा है। सिफ्ती दा कार पाव अजेहा कार जिस दी तारीफ ले साड़ेकुल शबद काठ होन। अम्रिसर पंजाब दा परसेद शहर है सो नू सबनू पता है। अधे इत्थे कई गुरु साहबारने चरन चो उनदी प्रापत है इस शहर नू। अधे इस दी में सिफ्त परज में गुरु सिर गुरु अरजन देव जिने का प्रसेद सूफी फकीर साई मीया मीर जी को लो रखवाई सी 1538 लिज। सीरी हर्मांदर साहिब ने सिरी दर्बार साहब भी किहा जान् jours कि संग मर-मर्दा बढ़े बाये जान् के देते सुने दे पत्रे चड़े हैं ए सुने दे पत्रे चड़े हैं इस सुनेरी मंदर दे द्वाले एक निर्मल जल्दा स्रोवर है इस रोवर 500 फुट लंबा आते 400 फुट चौड़ा है दर्बार साहब सरोवर दे विचकार स्थित है दर्शनी ड्योडी तो दर्बार साहब दे अंदर एक लंबे पुल नहीं पहुंचया जानदा है दर्बार साहब विच इसीरी गुरु ग्रन्त साहब जीदा प्रकाश होंता है दर्बार साहब बैठके संगता कीतन सुन दिया सर्वन कर दिया हना सो जदो तुसे सिरी हरमंदर सहाइब जान दे हो तुसे देख्या होएगा कि दर्बाहर साब जड़े दर्बार साब वो बिल्कुल सरोवर दे विजगार स्थेत है आते उदे चारे पास से सरोवर है निर्मल जालदा सरोवर है सरोवर मतलब तराब जेदी की लबाई 500 पुट ते चड़ाई जड़ी है 490 पुट है अते जदो तुसी दर्बार साब अंदर पत्था टेककन जाना होवे ते तो अनू दर्शनी ड्योडी चो निकल के जाना पेंदा है दर्शनी ड्योडी एक तरन दर गेट होंदा है ऐन्टरंस गेट जेदे अंद्र लंके तुसी कारदे अंदर धाकिल हो सकते हैं वजो पुराने समय देवीच कारदे अंदर बढ़दे सार ही अंदर जानते सार ही एक ड्योडी उक कम्रा बनिया होंदा सी इसे तरहां दर्बार साहब विच्वी दर्शनी ड्योडी बढ़ी हुई है तो एक पोल बढ़िया होया जेदे उत्तो लांके उसी दर्बार साहब मत्था टेक देओ आते से अपनू पता है कि उत्ते सिर्गुरु ग्रान साहिब जिदा प्रकाश किता हुए हुंदा है ते संगता हुथे बैठके कीर्टन सुन गिया है गुरु करते लखा शर्दालू रोज अथे मत्था टेकन ओंदे तेकड़ा पर साथी देग भी करवाँदे हान। देग हरशाद सर्दालू स्रोवर विश श्नान भी करते हैं सिर्ग हर मंदर साहेब्धी एक विशाल परिकर्मा है विशाल बहुत वड़ी परिकर्मा दे विज़ड़ बच्चों तुसे रारे नूस्यारी पानी है पपा रारे नूस्यारी कक़्रा परिकर्मा तुसी जो दर्बार साब जाने हर मंदर साब जाने तुसी देख्या होएगा कि तलाब दे चारों पासे एक बहुत वड़ी परिकर्मा बनी होई है जेदे तुसी चक्कर पूरा लगांदे सो इस परिकर्मा विच तेन बेरिया हान जिना विचो एक दुख पंजनी बेरी है परिकर्मा विच बाबा दीप सिंग्जी दी यादगार भी बनी होई है सिरी हर्मंदर साहिब दे चार दर्वाजे हान जो चार दिशामा पूरा पच्छम उत्तरते दखनवाल खुल दे हान इस गल्दे सूच चखान के ए अस्थान किसे वी दिशावलो आ रहे लोकान ले खुला है पामे वो किसे वी तरम या किसे वी वरगनाल संबंद रख दे हो इस साब्दा सांजातीर अस्थान है सो बच्चियों हर्मंदर साहब दे विचे चार दरवाजेहन जड़े की गुरू साहबा ने चारे दिशामा विच रखवाए इस दे पिछे ए कारण सी कि गुरू साब चाब्दे सन कि दरबार साहब दे विच कोई वी व्यक्ति बिना किसे तरमते वरग दे पेदपावतों उते आके मत्था टेक सके। सिरी हर्मंदर साहब दे बिलकुल सामने सिरी अकाल तख़त साहब है जिस दा निर्मान छेमे पाश्या सिरी गुरू हर्गोविन साहब जी ने करवाया सी। बढ़वाया सी। गुरू का लंगर हर वेले संगताली त्यार होनता है। इस गुरू कार्दी जिन्नी सिफत कीती जावे थोड़ी है। इस जिहा होर कोई स्थान नहीं है। इसली गुरुबानी दा महावाग भी है। जिठे सब बेठाव नहीं तुद जिहा। सो जिन्नी मर्जी कोई वद्या था, कोई सोनी था तुसी देख लो पर गुरू देकार, पर मात्मा देकार, जिहा सुन्दरकार कोई भी नहीं हो सकता। तुसी दिवाली बारे सुन्या है कि अम्रिसर दी दिवाली बहुत मशुहूर है। उत्थे दिवाली ती आतिश बाजी किती जान्दी है। दीप माला उत्थे दी बहुत मशुहूर है। सो ए महावाकवी अम्रिसार देले दर्बार साथ देले बिल्कुल टुक्वा है कि असी जिन्ने मर्जी सोने थां देख लिए पर परमात्मा देकार जहा हरिवंदर सहिब जहा कोई विहोर स्थान नहीं है बचयों तुसी इस पार्टनों चंगी तरह सुनना समझना है ते नाल ही एदे नाल बैक एकसाइज शेर किती जारी है तुसी उन्नों भी सॉल्व करना है आओ एदे चपदर्थ एकवरी दुबारा देखे प्रस्तिद मशूर निर्मल साफ सरोवर तलाब देग प्रशाद निर्मान बनवाण दा काम रतावी जरावी अत्तुट लगातार चलनवाला सुबच्चों ये शबदर तुसी अपनी नोटबुक ते लिखने हन अते इस दिनाल ही बैक एकसाइज भी सॉल्व करनी है तन्वाद